हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel gk the knowledge में। इसमें हम आज बात करेंगे संसद के विशेषाधिकार की। तो जो संसद का विशेषाधिकार है उसका वर्णन 105 में किया गया है। संसद का विशेषाधिकार, इसका वर्णन किया गया है आर्टिकल 105 में। संसद के विशेष अधिकार की जो बात है आर्टिकल 105 में की गई है। 105 में कहा गया है कि संसद, संसद के सदस्य, संसद के सदस्य अपने सदन में अपने विचारों को रख सकते हैं। संसद के सदस्य अपने सदन में, अपने अपने सदन में विचार रख सकते हैं और वे जो कुछ भी बोलते हैं, जो कुछ भी सदन में कहते हैं, उन, उन शब्दों के आधार पर, उनके बोले जाने के विचार व्यक्त करने के आधार पर उनके विरुद्ध कोई भी महाभियोग नहीं चलाया जाएगा। ये इनका विशेष अधिकार है कि जो संसद के सदस्य अपने अपने सदन में अपने विचार रखेंगे और उन विचारों के विरुद्ध उनके ऊपर कोई भी मामला दर्ज नहीं किया जाएगा। ये इनके पास एक विशेष अधिकार प्राप्त है। दूसरा विशेष अधिकार क्या प्राप्त है कि जितने भी संसद के सदस्य हैं उनको 40 दिन पूर्व और जो संसद का अधिवेशन होगा, संसद के अधिवेशन के 40 दिन पहले और 40 दिन बाद, 40 दिन बाद, मतलब संसद का कोई भी अधिवेशन हो उसके 40 दिन पहले और 40 दिन बाद तक किसी भी संसद के सदस्य पर कोई भी कार्रवाई नहीं की जाएगी, उनके ऊपर दीवानी अभियोग महाभियोग नहीं चलाया जाएगा, उनको बंदी नहीं बनाया जाएगा, गिरफ्तारी नहीं होगी। दूसरा क्या है कि सदन के दौरान, सदन के अधिवेशन के दौरान, सदन के अधिवेशन के दौरान किसी भी सदस्य को बंदी नहीं बनाया जाएगा।
और जब सदन चल रहा होगा, सदन का अधिवेशन, किसी भी सदन का कोई भी अधिवेशन चल रहा होगा, तो उस अधिवेशन के दौरान भी किसी के विरुद्ध कोई भी दीवानी महाभियोग नहीं चलाया जाएगा और ना ही उसको बंदी बनाया जाएगा। तो इसमें क्या है कि एक तो संसद के जितने भी सदस्य होंगे अपने अपने विचार व्यक्त कर सकते हैं, उनके विरुद्ध कोई भी मामला दर्ज नहीं होगा। दूसरा क्या है कि कोई भी सदन, संसद का कोई भी सदन चल रहा होगा, संसद का कौन सा भी सदन चल रहा, अधिवेशन चल रहा हो, तो उस अधिवेशन को 40 दिन पहले और 40 दिन बाद, समाप्त होने से पहले और बाद में कोई भी महाभियोग नहीं होगा। दूसरी बात क्या है कि संसद के दौरान भी किसी को गिरफ्तार नहीं किया जाएगा। ठीक है, इसके बाद क्या है कि अगर कोई भी संसद के व्यक्ति को अपमानजनक बातें करता है या उनके विरुद्ध कोई भी ऐसी गतिविधियां होती है तो उस व्यक्ति को न्यायालय के अनुसार दंड दिया जाएगा। कि कोई भी व्यक्ति संसद के सदस्य की सम्मान व गौरव को ठेस नहीं पहुंचा सकता। संसद की विशेषाधिकार में एक और बात क्या है कि कोई भी व्यक्ति हो, आम नागरिक है, संसद के किसी भी सदस्यों को इसके सम्मान को, गौरव को ठेस नहीं पहुंचा सकता। अगर कोई ऐसा करता है तो उसके न्यायालय के अनुसार उसको दंड दिया जाएगा भाई। दूसरा क्या है कि इनको पेंशन भत्ते दिए जाते हैं, फ्री सुविधा मिलती है, फ्री ऑफ कॉस्ट, जो यातायात, पेंशन, चिकित्सा, बिजली बिल आदि सारी बहुत सारी चीज़ें जो इनको सुख सुविधाएं फ्री में प्रदान होती है जब ये सांसद बनते हैं तो इनको ये सब सुविधाएं मिलती है। और एक इनका होता है कूटनैतिक पासपोर्ट या डिप्लोमेटिक, डिप्लोमेटिक पासपोर्ट। इनका होता है एक डिप्लोमेटिक पासपोर्ट। जितने भी संसद के सदस्य होते हैं, संसद के सदस्य, उन सभी को डिप्लोमेटिक पासपोर्ट प्राप्त होता है और उस डिप्लोमेटिक पासपोर्ट के आधार पर इनको क्या मिलती है, सुख सुविधा मिलती है कि उनको जो विदेश में जाने का आने का खर्चा जो होगा उनको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलता है। तो इनको डिप्लोमेटिक पासपोर्ट भी प्रदान किया जाता है। तो इनके पास क्या क्या अधिकार है, एक तो इनको गिरफ्तार नहीं किया जा सकता चलते अधिवेशन में, और एक अधिवेशन के चालीस दिन पहले और बाद में इनको बताना पड़ेगा।
तो 40 दिन पहले और बाद में इनको गिरफ्तार नहीं कर सकते। दूसरा, इनके विरुद्ध, इनके सम्मान के विरुद्ध कोई भी ऐसी ठोस या अपमानजनक बातें नहीं कर सकते, या फिर जो ये संसद में जो विचार व्यक्त करते हैं उनके विरुद्ध कोई भी ऐसा महाभियोग नहीं चलाया जाएगा। इनको सब चीज़ फैसिलिटी फ्री ऑफ कॉस्ट मिलती है, इनको सैलरी दी जाती है और ये सैलरी भी खुद ही डिसाइड करते हैं। ऐसे कुछ एक अधिकार इनके पास विशेष अधिकार प्राप्त है जिनका वर्णन 105 में किया गया है। तो आज की वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे एक और वीडियो के साथ। धन्यवाद।